प्यारे बच्चों नमस्कार। आज के इस महत्वपूर्ण क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पूर्णांक के बारे में सब कुछ बहुत ही डिटेल में सीखने वाले हैं। अगर आप आज के क्लास को शुरू से अंत तक देखते हैं तो पूर्णांक के बारे में इसके बाहर आपको कभी भी कुछ नहीं पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि पूर्णांक के बारे में सब कुछ आज के इस छोटे से क्लास में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। पूर्णांक के परिभाषा को देखेंगे, इसके उदाहरण से रिलेटेड चीज़ देखेंगे और पूर्णांक के प्रकार को भी हम आपको पढ़ाएंगे। और पूर्णांक से संबंधित जो महत्वपूर्ण चीज़ है जो आपके एग्जाम में जो है बार बार पूछे जाते हैं, हम उसको इम्पोर्टेंट नोट्स के अंदर जो है बताने वाले हैं। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्लास होगा, शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। और जितने बच्चे अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आप लोग गणित बहुत ही अच्छा तरीका से सीख सकें। हम बात करेंगे पूर्णांक के बारे में। प्यारे बच्चों, जैसा कि आपने देखा था कि हम लोग सबसे पहले पढ़े थे प्राकृत संख्या। प्राकृत संख्या के बारे में अगर बोला जाए तो एक दो तीन चार डॉट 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 अनंत, ये क्या थी प्यारे बच्चों? प्राकृत संख्या थी। जब हमने प्राकृत संख्या के समूह में जीरो को शामिल कर दिया था तो देखिए पहले इतना का अगर बात किया जाए तो ये थी प्राकृत संख्या, लेकिन इसमें हमने जब जीरो को शामिल किया तो जीरो से इतना पूरा अगर कंसीडर किया जाए, इस पूरा को देखा जाए तो ये हो गया था पूर्ण संख्या। लेकिन प्यारे बच्चों, आगे जा करके गणितज्ञों को, विद्वानों को महसूस हुआ कि केवल इतना से ही काम चलने वाला नहीं है। कैसे महसूस हुआ, सो यहाँ पर हम आपको भी महसूस करवाने की कोशिश करते हैं। अगर आपको प्यारे बच्चों बोला जाए कि पाँच में से तीन घटाओ तो आप बोलेंगे दो होगा, बिल्कुल ठीक। अगर बोलेगा कि आठ में से पाँच घटाओ तो बोलेंगे आपके तीन होगा। और अगर आपको कोई पूछ ले कि सात में से नौ घटाओ, सात में से कितना घटाओ, नौ घटाओ, तो यहाँ पर कम में से ज़्यादा घटाने की बात हो रही है। तो यहाँ पर <clears throat> आ गई दिक्कत कि भाई कम में से ज़्यादा कैसे घटाएंगे। तो उन लोगों को पता चला कि ओ यहाँ पर तो वैल्यू होगा माइनस दो। और अगर आपको मैं बोल दूं कि भाई क्या करो, आप आठ में से, ठीक है, ग्यारह घटाओ, तो कितना बोलेंगे आप, सर माइनस तीन होगा। तो विद्वानों को पता चला कि केवल प्लस वाले संख्या से ही हमारा काम चलने वाला नहीं है, हमें तो माइनस वाले संख्या का भी जरूरी है, हमें तो माइनस वाले संख्या का भी क्या है प्यारे बच्चों, जरूरी है। तब जाकर के गणितज्ञों ने इसी पूर्ण संख्या के समूह में माइनस वाले संख्या को भी प्यारे बच्चों उन्होंने क्या कर दिया, शामिल कर दिया। ये एक से लेके ऐसे ही कहाँ तक जाएगी, अनंत तक जाएगी। तो सीधा याद रखिए, यहाँ से यहाँ क्या थी? पूर्ण संख्या थी, और पूर्ण संख्या के समूह में आ, क्या शामिल किया गया? ऋणात्मक संख्या को, यानी कि माइनस वाले संख्या को शामिल किया गया, और तब जो ये संख्या का ग्रुप बना उसे कहा गया पूर्णांक। उसे क्या कहा गया प्यारे बच्चों? पूर्णांक कहा गया। आइए पूर्णांक को हम परिभाषा के मदद से समझते हैं। सीधा देख सकते हैं कि पूर्ण संख्याओं के समूह में ऋणात्मक संख्याओं को शामिल करने से संख्याओं का जो नया समूह बनता है उसे पूर्णांक कहते हैं। उदाहरण के तौर पर आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये तो है पूर्ण संख्या, ठीक है, और इसमें हमने शामिल किया ऋणात्मक संख्याओं को, माइनस वाले संख्याओं को, तब जो यह एक नया समूह बना इसे ही प्यारे बच्चों कहा गया पूर्णांक। तो ध्यान से देखेंगे तो पूर्णांक में तीन तरह की संख्याएं हैं। एक तो है धनात्मक संख्या यानी कि प्लस वाली संख्या, एक तो है प्यारे बच्चों माइनस वाली संख्या जिसमें माइनस लगा हो, और एक है शून्य। शून्य के बारे में बहुत ही क्लियर नहीं है कि शून्य प्लस है कि माइनस है। शून्य ना तो प्लस में काउंट करते हैं ना ही माइनस में, क्योंकि इसका वैल्यू ही जीरो होता है, ठीक है। <clears throat> तो पूर्णांक में कुल कितने तरह की संख्या दिखाई दी आपको? प्लस वाला, माइनस वाला और शून्य। पूर्णांक के बारे में और हम लोग महत्वपूर्ण चीज जानते हैं नोट के अंदर। याद रखिएगा कि नोट बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा आपके लिए, तो नोट को जरूर याद रखने की कोशिश कीजिएगा। नोट के बारे में सबसे पहला शब्द याद रखेंगे, याद रखेंगे कि पूर्णांक को आई से, क्योंकि इंटीजर इसका होता है, या इसको जेड से भी सूचित किया जाता है। आई से या जेड से आप सूचित कर सकते हैं। आप बोलेंगे सर आई से तो सूचित करते हैं क्योंकि इसका शुरुआत आई से होता है इंटीजर का, तो सर जेड से क्यों सूचित करते हैं? तो जेड के बारे में कुछ बात याद रखिए कि जेड जो है जर्मन शब्द जेहलीन से लिया गया है। जेहलीन एक शब्द है जिससे यह जेड लिया गया है। जेड का, जेहलीन का पहला जो अक्षर है वो क्या है? जेड है, जिसका अर्थ होता है गिनती। किसका अर्थ होता है गिनती? जेहलीन का। जेहलीन का अर्थ क्या होता है? गिनती होता है। इसीलिए कई बार हम आई के साथ साथ जेड से भी सूचित करते हैं पूर्णांक को, तो आप आई से या जेड से किसी से भी सूचित कर सकते हैं। आगे याद रखिएगा कि पूर्णांक तीन प्रकार के होते हैं, जैसा कि हम आपको पीछे बताए भी। पहला याद रखेंगे यहाँ पर <clears throat> कि धनात्मक पूर्णांक। कैसा पूर्णांक प्यारे बच्चों? धनात्मक पूर्णांक। और धनात्मक पूर्णांक में एक से लेकर के अनंत तक की संख्याएं आएगी।
दूसरा प्यारे बच्चों शून्य पूर्णांक यानी कि जीरो को, शून्य को हम शून्य पूर्णांक बोलेंगे। और तीसरा ऋणात्मक पूर्णांक यानी कि माइनस वाली संख्या जो होती है उसे हम ऋणात्मक पूर्णांक प्यारे बच्चों बोलेंगे। इसके बाद याद रखिएगा चौथा नंबर महत्वपूर्ण बात कि सभी पूर्ण संख्या पूर्णांक होती हैं। क्या मतलब सर इसका? सभी पूर्ण संख्या पूर्णांक होती है, इसका क्या मतलब? तो ध्यान से आप यहाँ पर समझने की कोशिश करिए कि पूर्ण संख्या है कौन। तो सर पूर्ण संख्या जीरो, एक, दो, तीन, चार, डॉट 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 अनंत, यही है पूर्ण संख्या। तो जरा आप खोजिए कि सभी पूर्ण संख्या पूर्णांक में दिखाई दे रही है कि नहीं। बोलेंगे यस सर, सभी पूर्ण संख्या तो पूर्णांक में दिखाई दे रही है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि क्या सभी पूर्ण संख्या पूर्णांक होती है, तो बोलिएगा यस। क्यों? क्योंकि सारा का सारा पूर्ण संख्या आपको पूर्णांक में दिखाई देगा, जीरो से लेके अनंत तक, जीरो से लेके अनंत तक। लेकिन अगर क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि क्या सभी पूर्णांक पूर्ण संख्या होती है, बोलेंगे नहीं, क्योंकि जीरो से अनंत तक की जो पूर्णांक है वो पूर्ण संख्या तो है, लेकिन माइनस वाला तो पूर्ण संख्या में नहीं है। इसीलिए सभी पूर्णांक पूर्ण संख्या नहीं होगी, लेकिन सभी पूर्ण संख्या पूर्णांक होगी। ये बात आप याद रखने की जो है कोशिश करेंगे। यहाँ पर मैंने इसको इस तरह से भी दिखा दिया है, आपको पहले भी बताए थे कि सभी नेचुरल नंबर यानी कि प्राकृतिक संख्या जो है होल नंबर होती है, और आज आपने देखा कि सभी होल नंबर इंटीजर हो जाएगी, यानी कि पूर्णांक, पूर्णांक हो जाएगी। सीधा आप याद रख सकते हैं। <clears throat> अगला आपको याद रखना है कि पूर्णांक के समुच्चय में बाएं से दाएं जाने पर संख्या का मान बढ़ता है। क्या मतलब है इसका? <clears throat> तो पूर्णांक के समुच्चय में अगर बाएं से आप दाहिने जाते हैं तो संख्या का मान क्या होता है? बढ़ता है। इसका क्या मीनिंग है वो आप समझने की क्या करिए, कोशिश करिए। अगर बाएं से आप दाहिने की ओर जाएंगे तो संख्या का मान क्या होगा? बढ़ेगा। यहाँ पर आप देखने की क्या करेंगे, कोशिश करेंगे। पूर्णांक कुछ इस तरह का था, ठीक है। अगर मैं माइनस तीन से ही शुरू करूँ तो माइनस दो, फिर माइनस एक, फिर जीरो, एक, दो, तीन और डॉट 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 अनंत तक मान लीजिए ये पूर्णांक है। पूर्णांक का समुच्चय है, ये समूह है ये। इसमें अगर आप बाएं से दाहिने की ओर जाते हैं तो संख्या का मान बढ़ता है। कैसे? ये बाएं हैं, यहाँ से जैसे जैसे इधर बढ़िएगा, आगे बढ़िएगा, संख्या का मान बढ़ता जाएगा। जैसे कि देख लीजिए, आप यहाँ से शुरू करिए तो जीरो है, और जीरो से हल्का दाहिने बढ़े तो एक बढ़ा, हल्का दाहिने गए तो दो, संख्या का मान बढ़ा, आगे जाएंगे तो तीन हो गया, यानी कि संख्या का मान इधर से इधर जाने पर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। लेकिन आप बोलेंगे कि सर यहाँ से जीरो से शुरू किए हैं तब ना, और अगर हम इधर से शुरू करेंगे माइनस से तो यहाँ से हम यहाँ आए तो दो हो गया, फिर यहाँ से यहाँ आए तो एक हो गया, यानी कि ये तो घट रहा है। नहीं प्यारे बच्चों, याद रखिएगा, ऋणात्मक संख्या को आप समझने की कोशिश करिए। ऋणात्मक संख्या जितनी बड़ी होगी वो उतनी ही छोटी मानी जाएगी। याद रखिएगा, प्लस मतलब होता है धन, प्लस मतलब होता है धन, और माइनस मतलब होता है प्यारे बच्चों ऋण। माइनस मतलब क्या होता है, ऋण होता है। और हमारे समाज में धन का होना अच्छा बात है और ऋण का होना गलत बात है। अगर किसी के पास धन है मतलब ये पॉजिटिव चीज़ है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति दूसरे से कर्जा ले रखा है <clears throat> जिंदगी चलाने के लिए तो ये निगेटिव बात है, ये अच्छी बात नहीं है। तो अगर आपसे मैं पूछूं कि कोई एक आदमी है जिसने किसी से तीन रुपया कर्जा ले रखा है और कोई एक ऐसा आदमी है जिसने किसी से दो ही रुपया कर्ज लिया है, दोनों में बड़ा कौन है? तो हमारे समाज के अनुसार बड़ा है माइनस दो वाला, और गणित के अनुसार भी बड़ा है, क्योंकि जो कम कर्ज ले रखा है वो सही है और जो ज़्यादा कर्ज ले रखा है वो क्या है, उतना ही छोटा माना जाता है। समझ में आ रहा है? तो ऋणात्मक में जो जितनी बड़ी दिखाई देगी उसका वैल्यू उतना ही, उसका मान उतना ही कम होगा। तो आप याद रखिए कि तीन से दो जाने पर ये बढ़ रहा है, दो से माइनस एक जाने पर ये बढ़ रहा है, यानी कि बाएं से दाहिने हम जाते हैं तो मान क्या होता है, बढ़ता है। तो इसी चीज़ों को दूर करने के लिए मैं एक छोटा सा क्वेश्चन आपके लिए ले लिया हूं और आप बताइए इस क्वेश्चन के बारे में। आपको मैंने पूछा कि पाँच और छः, जीरो और तीन, जीरो और माइनस दो, माइनस तीन और माइनस पाँच में बड़ी कौन है? तो सबसे पहले तो मैं आपको पाँच और छः के बारे में बताने की कोशिश करूंगा कि बड़ी कौन है। यहाँ दोनों प्लस में है, तो अगर दोनों प्लस में हो तो जो बड़ी है वही बड़ी होगी, तो ये है प्यारे बच्चों बड़ी। जीरो और तीन के बारे में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर बड़ी हो जाएगी तीन, बड़ी कौन हो जाएगी, तीन। जो बड़ी होगी वो छोटी को तीर मारेगी, सीधा ये याद रखिए। ये बराबर का चिन्ह होता है, ये बड़ी का चिन्ह होता है और ये छोटी का चिन्ह होता है। तो ये चीज़ आप याद रखने की कोशिश करेंगे। अगर आपसे पूछा जाए कि जीरो और माइनस दो में कौन बड़ी है, जीरो और माइनस दो में, तो देखिए कोई ऐसा आदमी है जिसके पास जीरो रुपया है, मतलब ना तो इसके जेबी में एक रुपया है और ना ये किसी से कर्ज ले रखा है, तो ये यानी कि न्यूट्रल है, जीरो है। लेकिन एक ऐसा आदमी है जो दो, दो रुपया कर्ज ले रखा है किसी से, तो ये जीरो से भी छोटा माना जाएगा, तो जीरो है बड़ी और माइनस दो है छोटी। माइनस तीन और माइनस पाँच में प्यारे बच्चों अगर आपसे पूछा जाए तो क्या होगा, कौन होगी बड़ी, आप लोग कमेंट में लिखिए। तो माइनस तीन और माइनस पाँच में से अगर बड़ी देखा जाए तो माइनस तीन है, माइनस तीन क्या है, बड़ी है, जो बड़ी होगी वो छोटी को तीर मारेगी। तो इस तरह से आप पूर्णांक के बारे में चीज़ें सीख सकते हैं, याद रख सकते हैं। अगले क्लास में हम लोग परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या के बारे में बात करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले इस तरह के सभी महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thank you so much, good bye, take care. मिलेंगे अगले क्लास में। और आप लोग इस वीडियो को रोक रोक करके नोट्स बनाइए ज़रूर आप लोग, ठीक है, ताकि आपके पास भी एक बहुत ही अच्छा वाला नोट्स रहे जिसमें आपको सभी चीज़ों को बहुत ही डिटेल में बताया गया हो। Okay, good bye, take care.